फाइनली दोस्तों, आज आपके सामने है BMW की new launch G310RR। BMW ने G310RR को स्टाइल स्पोर्ट और ब्लैक स्टॉर्म मेटालिक दो कलर में दो वेरिएंट के साथ न्यू लॉन्च किया है। इस बाइक में कितनी top speed मिल जाती है, पावर और परफॉर्मेंस कैसी है, क्या-क्या इस बाइक में फीचर्स दिए गए हैं और दोनों मॉडल की प्राइस क्या है, सब कुछ आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो चलिए सबसे पहले शुरुआत करते हैं इस बाइक के फ्रंट प्रोफाइल से। तो इस बाइक के जो मिरर हैं वो यहाँ पर आपको बोथ साइड एडजस्टेबल मिल जाते हैं, जो कि फेयरिंग के साथ अटैच हैं। और ऊपर में आपको बड़ा सा ट्रांसपेरेंट विंडशील्ड का ग्लास मिल जाता है और नीचे में आपको नंबर प्लेट के लिए ऑप्शन मिल जाता है लगाने के लिए। हेडलाइट के सेंटर में आपको मैट ब्लैक कलर का स्टिकर और यहाँ पर आपको डुअल एलईडी प्रोजेक्टर का आपको सेटअप मिलता है और दोनों साइड में आपको एलईडी डीआरएल मिल जाते हैं। अभी इसकी जो हेडलाइट है वो लो बीम पर है और मैं यहाँ से इसको हाई बीम पर करके आपको दिखा देता हूँ। और ये है इसकी हाई बीम। इसके इंडिकेटर की बात करें तो फुल एलईडी यहाँ पर आपको टर्न इंडिकेटर मिल जाते हैं, जिसमें आपको हैजार्ड लाइट का भी बटन मिलता है। इस बाइक का जो आगे वाला मडगार्ड है वो यहाँ पर आपको फुल ग्लॉसी व्हाइट कलर का दिया गया है और फ्रंट में आपको गोल्डन कलर के USD front upside down front fork यहाँ पर आपको सस्पेंशन मिल जाते हैं, जिससे बाइक चलाने में आपको काफ़ी अच्छी स्टेबिलिटी मिलेगी। मिशलिन कंपनी का यहाँ पर आपको आगे वाला टायर मिलता है जो कि 110 70 17 का दिया गया है, मतलब कि इसका जो आगे वाला टायर है वो रेडियल है। 17 इंच का यहाँ पर आपको कास्ट एल्यूमिनियम व्हील मिल जाता है ब्लैक कलर के साथ। इसके ब्रेकिंग सिस्टम की बात करें तो इस बाइक में आपको एडवांस ब्रेक सिस्टम मिल जाता है, बैक ब्रेक यहाँ पर आपको कैलिपर मिल जाते हैं। इसके साइड प्रोफाइल की बात करें तो नीचे में ऑल ब्लैक कलर की थीम मिल जाती है, ऊपर में आपको व्हाइट कलर मिलता है। और इस बाइक की जो बॉडी प्रोफाइल है, बॉडी डिजाइन है, वो यहाँ पर आपको आर आर थ्री टेन जैसी देखने को मिलती है। थोड़ा करीब से दिखा देता हूँ तो यहाँ पर आपको बी एम डब्ल्यू का लोगो दिया गया है और साइड में G310RR और रेस का यहाँ पर आपको बड़ा सा ग्राफिक्स मिल जाता है डुअल टोन कलर में, जिसमें रेड कलर और ब्लू कलर का कंपनी ने इस्तेमाल किया गया है। नीचे में जो बी एम डब्ल्यू है वो भी आपको ब्लैक कलर के स्टिकर के साथ मिलता है और यहाँ पर आपको एयर पासिंग के लिए थोड़ा सा एयर वेंट दिया गया है और काफ़ी अच्छी यहाँ पर आपको ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाती है। बाकी राइडर के लिए यहाँ पर आपको एडजस्टेबल फुटरेस्ट दिया गया है एल्यूमिनियम और रबड़ की ग्रिपिंग के साथ। यहाँ पर आपको ब्रेक पैड। इंजन की बात कर लेते हैं तो इसके ऊपर आपको बी एम डब्ल्यू की ब्रांडिंग मिल जाती है। और कूलिंग सिस्टम की बात करें तो इसमें जो है वो आपको रेडिएटर कूलिंग सिस्टम मिल जाता है। जैसा कि यहाँ से आप देख सकते हैं इसमें आपको लिक्विड कूल्ड टेक्नोलॉजी मिल जाती है और इसके साथ ही इस बाइक में आपको डुअल हॉर्न मिल जाते हैं, मतलब कि इसमें दो हॉर्न दिए गए हैं। इंजन और पावर की बात करें तो इसमें 312.12 सीसी का liquid cooled single cylinder four stroke four valve two overhead cam shaft and cam follower wet sump lubrication engine दिया है। ये इंजन मैक्स पावर प्रोड्यूस करता है 34 पीएस की 9700 आरपीएम पर, जो आपको मिलती है ट्रैक एंड स्पोर्ट्स मोड में। इसके साथ ही ये इंजन 25.8 पीएस की पावर देता है 7700 आरपीएम पर, जो आपको मिलती है रेन एंड अर्बन मोड्स में। यहाँ पर आपको रेड कलर का चैसी मिल जाता है, बॉडी फ्रेम इसका काफ़ी अच्छा है और यहाँ पर आपको एक प्री लोड एडजस्टेबल सस्पेंशन दिया गया है, जिसको आप अपनी वेट और डिमांड के अनुसार एडजस्टमेंट कर सकते हैं। सस्पेंशन को धूल मिट्टी और कीचड़ से गंदा ना हो, इसके लिए यहाँ पर आपको मड फ्लैप मिल जाता है। और इसकी एग्जॉस्ट की बात करें तो वही यहाँ पर आपको डुअल टोन फिनिशिंग के साथ यहाँ पर आपको स्टील फिनिशिंग मिल जाती है। स्टील फिनिशिंग का यहाँ पर आपको मफलर गार्ड मिल जाता है, जो आपको आर आर थ्री टेन में मिलता था। यहाँ पर आपको एडजस्टेबल फुटरेस्ट। तो चलिए अब मैं आपको इसके एग्जॉस्ट के साउंड को चेकआउट करा देता हूँ दोस्तों, और यहाँ से आप इसके साउंड को चेकआउट कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको इसके एग्जॉस्ट का साउंड कैसा लगा अपाचे आर आर थ्री टेन के मुकाबले, आप कमेंट करके बता सकते हैं। इसके रियर व्हील एरिया की बात करें तो लगभग 240 एम एम की यहाँ पर डिस्क मिल जाती है। इसमें आपको डुअल चैनल एबीएस मिलता है और पीछे वाला जो टायर है वो यहाँ पर मिशलिन का दिया गया है, जो कि 150 60 आर 17 का यहाँ पर आपको मिलता है। पीछे वाला जो टायर है और वो यहाँ पर आपको रेडियल मिल जाता है और इसके टायर की जो मोटाई है वो यहाँ पर आपको 150 mm की मिलती है। काफ़ी वाइड और काफ़ी चौड़ा टायर है। यहाँ पर आपको एक बड़ा सा टायर हगर मिल जाता है। इसके सीट काउल के ऊपर में G three ten R R का यहाँ पर स्टिकर दिया गया है। यहाँ पर आपको एक सिंगल पीस ग्रैब रेल मिल जाता है और यहाँ पर आपको प्लेन वाली सीट है वो थोड़ी सी हाइट पर है और नीचे में आपको राइडर वाली सीट मिल जाती है जो कि काफ़ी कंफर्टेबल दी गई है। यहाँ पर आपको सीट को ओपन करने का लॉकर मिल जाता है। इसमें आपको 811 mm की सीट हाइट मिल जाती है। इस बाइक की जो फेयरिंग है वो यहाँ पर आपको काफ़ी एरोडायनेमिक दी गई है, जिसमें आपको ग्लॉसी फिनिश और इसका जो फेयरिंग जॉइंट है वो यहाँ पर ब्लैक कलर का दिया गया है। यहाँ पर आपको फ्यूल टैंक जो है वो फाइबर बॉडी का मिल जाता है। 11 लीटर इसमें पेट्रोल आता है, जो कि एक लीटर इसमें पेट्रोल रिजर्व रहता है। यहाँ पर आपको G three ten R R का ग्राफिक्स मिल जाता है डुअल टोन कलर में। बी एम डब्ल्यू का यहाँ पर लोगो दिया है। इसके कंसोल एरिया की बात करें तो इसमें आपको कुछ इस तरह की की मिलती है और meter console की बात करें तो शार्प टी एफ टी डिस्प्ले यहाँ पर आपको मिलती है, जिसमें आपको वेलकम के साथ बी एम डब्ल्यू मोटराड आपको दिखा मिलता है। नीचे में आपको चेक इंजन की लाइट, ए बी एस और लो बैटरी की इंडिकेशन लाइट मिल जाती है। यहाँ पर आपको एक रेड कलर की इंडिकेशन लाइट मिलती है। इसके साथ यहाँ पर आपको turn indicator, headlight, gear neutral और लो फ्यूल की अलर्ट की इंडिकेशन लाइट मिल जाती है। यहाँ पर आपको डिजिटल क्लॉक मिल जाती है और यहाँ पर आपको एक मेनू का एक ऑप्शन दिया गया। यहाँ पर आपको आरपीएम मीटर मिल जाता है। यहाँ पर आपको स्पीडोमीटर दिया गया है। यहाँ पर आपको डिजिटल फ्यूल गॉज मिल जाता है। इंजन टेम्परेचर यहाँ पर आप रीडिंग देख सकते हैं। यहाँ पर आपको गियर शिफ्ट इंडिकेटर मिल जाता है। यहाँ पर आपको साइड स्टैंड की वार्निंग, कूलेंट का टेम्परेचर देख सकते हैं, ओडोमीटर मिल जाता है, ट्रिप मीटर मिल जाता है। यहाँ पर आपको top speed देख सकते हैं कि अर्बन मोड में इसमें आपको 126 की top speed मिलती है। यहाँ पर आपको फ्यूल की रेंज देखने को मिल जाती है। इसकी हैंडल बार पर आपको ऑपरेटिंग एलिमेंट्स मिल जाते हैं, जिससे आप इसके कंसोल को एडजस्टमेंट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको चार riding modes मिलते हैं। दूसरा इसमें आपको मिल जाता है Rain mode और तीसरा इस बाइक में आपको मिलता है स्पोर्ट्स मोड और चौथा इसमें आपको मिलता है ट्रैक मोड।
ये बाइक ट्रैक मोड और स्पोर्ट्स मोड में 160 किलोमीटर प्रति घंटे की top speed तक जाती है और Rain mode और अर्बन मोड में ये बाइक 125 की स्पीड तक चली जाती है। और यहाँ से आप इस बाइक को किसी भी मोड में सिलेक्ट करके चला सकते हैं। इसमें आपको ट्रिप ए मिल जाता है, ट्रिप बी, ट्रिप सी मिल जाता है। माई व्हीकल में आपको सर्विस और परफॉर्मेंस का रिकॉर्ड मिलता है और प्रेफरेंसेस में आपको डिस्प्ले का सेटअप और कस्टम बैंगेट्स यहाँ पर आपको देखने को मिलता है। इसके साथ ही इस बाइक की जो हैंडल बार है वो इसके फ्रंट वाले सस्पेंशन के सेटअप के साथ अटैच है, जिसको एडजस्टमेंट किया जा सकता है, जिसमें आपको एंटी होपिंग क्लच मिल जाता है। यहाँ पर आपको एक पासिंग का बटन दिया गया, यहाँ पर आपको एक हैजार्ड लाइट का बटन, कंसोल के एडजस्टमेंट के बटन और यहाँ पर आपको इंडिकेटर और हॉर्न का बटन मिलता है। इसका जो हॉर्न है वो मुझे पर्सनली काफ़ी अच्छा लगा। यहाँ पर आपको ब्रेक का लीवर मिल जाता है और यहाँ पर आपको सेल्फ स्टार्ट का बटन। इस बाइक की माइलेज की बात करें तो इस बाइक में आपको 30 से 32 किलोमीटर प्रति लीटर का आसानी से माइलेज मिलेगा। यहाँ पर आपको एक सिंगल ग्रेवरेल दिया गया है पिलियन के कंफर्ट के लिए। यहाँ पर आपको वही आर आर थ्री टेन वाले लुक वाली यहाँ पर आपको एल ई डी टेल लाइट मिल जाती है। दोनों तरफ एल ई डी इंडिकेटर दिए गए हैं। यहाँ भी आपको दोनों साइड में रिफ्लेक्टर, नीचे भी आपको रिफ्लेक्टर मिल जाता है। सबसे अच्छी बात कि इस बाइक का जो पीछे वाला टायर है वो काफ़ी चौड़ा दिया गया है। इसकी दूसरी साइड में चलें तो यहाँ पर आपको race tested aluminium swing arm मिल जाता है और यहाँ पर आपको पीछे में टायर हगर मिलता है। इसके दूसरी साइड भी देखें तो यहाँ भी आपको BMW का थ्री डी में लोगो, G three ten R R race का यहाँ पर आपको बड़ा सा ग्राफिक्स मिल जाता है, जो कि इस बाइक के लुक को काफ़ी इनहेंस करता है। यहाँ पर आपको एडजस्टेबल फुटरेस्ट मिल जाते हैं। यहाँ पर आपको इंजन ऑयल का कैप दिया गया है। सिक्स स्पीड इसमें आपको गियर बॉक्स मिलता है, इसमें आपको छः गियर मिलते हैं और नीचे में आपको मेन स्टैंड नहीं मिलता है, इसमें आपको साइड स्टैंड के ऊपर इंजन कट ऑफ का सेंसर फीचर्स देखने को मिलता है। तो प्राइस की बात करें तो G three ten R R के स्टाइल स्पोर्ट्स कलर की प्राइस है टू लैख नाइन्टी नाइन थाउजेंड और स्टैंडर्ड मॉडल की एक्स शोरूम प्राइस है टू लैख एट्टी फाइव थाउजेंड, जो मैंने आपको B M W Motorrad Chinar Park Kolkata showroom की बताई है। अभी दोस्तों इस बाइक की ऑन रोड कीमत नहीं आई है, जैसे ही आ जाती है मैं इस बाइक के वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सारी डिटेल मेंशन कर दूंगा, आप इसको चेकआउट कर लेना। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें और Dev Mtr चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन नोटिफिकेशन को ऑल पर क्लिक कर देना। Thank you.